दिल्ली के Sangam Vihar में नाबालिग छात्रा को गोली मारने का जो पूरा मामला है, इस पूरे मामले में मुख्य आरोपी Armaan Ali को गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस ने उसके दो साथियों को पकड़ा भी है।
सोशल मीडिया पर झांसा देकर दोस्ती की और जब लड़की ने नाता तोड़ा तो गोली मार दी। मामला बेशक दिल्ली का है, लेकिन कांड काफी हद तक झारखंड के दुमका जैसा है। दिल्ली पुलिस ने ग्यारहवीं की नाबालिग छात्रा को गोली मारने वाले Armaan Ali समेत तीन लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। दिल्ली के Sangam Vihar में रहने वाली लड़की के घर वालों का कहना है कि अरमान काफी दिन से उनकी बेटी को परेशान कर रहा था। इसकी शिकायत भी की गई थी, लेकिन पुलिस ने समय रहते एक्शन नहीं लिया।
एल बी एस स्कूल के कॉर्नर पर पहुंचते ही वो अपनी बाइक खड़ी करता है। उससे दो लड़के उतर के आते हैं जिनके हाथ में देसी कट्टा होता है और वो चंद कदम आगे बढ़ने के बाद वो पीछे से फायर करते हैं, जो मेरी बेटी के शोल्डर के डाउन गोली लगती है। वो बच्ची बेहोश होकर गिर जाती है।
छात्रा को गोली पच्चीस अगस्त को मारी गई। इलाज के बाद उसे अस्पताल से डिस्चार्ज भी कर दिया गया, लेकिन गोली अब भी उसके शरीर में है, जिसे करीब एक साल के बाद निकाला जाएगा। डॉक्टरों का कहना है कि गोली अगर अभी निकाली गई तो ये बड़ी समस्या खड़ी कर सकती है।